नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आया कि केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने जा रहा है बहुत बड़ा तोहफा, सरकार बढ़ाकर इतनी करेगी बेसिक सैलरी। तो दोस्तों, कर्मचारियों की बेसिक सैलरी में कितना इजाफा होगा वो हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, लंबे समय से फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने की मांग कर रहे केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द ही अच्छी खबर मिलने वाली है। केंद्र सरकार अपने कर्मचारी का वेतन बढ़ाने जा रही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सरकार जल्द ही फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने पर अपनी मंजूरी दे सकती है। बता दें कि केंद्र सरकार के कर्मचारी संघ लंबे समय से न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हज़ार रुपये करने और फिटमेंट फैक्टर को दो दशमलव पाँच सात गुना से बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ गुना करने की मांग कर रहे हैं। यदि सरकार केंद्रीय कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर में इजाफे की घोषणा करती है तो उनके वेतन में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। दरअसल फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से न्यूनतम वेतन में भी बढ़ोतरी होगी। वर्तमान में कर्मचारियों को दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत के आधार पर फिटमेंट फैक्टर के तहत वेतन मिल रहा है, जिसे बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ प्रतिशत किया जा सकता है। तो कर्मचारी को न्यूनतम वेतन आठ हज़ार रुपये बढ़ेगा। इसका मतलब है कि केंद्रीय कर्मचारी को न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये कर दिया जाएगा। दोस्तों, अगर फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ कर दिया जाता है तो कर्मचारियों का मूल वेतन छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगा। अभी अगर किसी का न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये है तो भत्तों को छोड़कर आपको दो दशमलव पाँच सात फिटमेंट फैक्टर के हिसाब से छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये मिले हैं। अब अगर फिटमेंट फैक्टर को तीन दशमलव छः आठ कर दिया जाता है तो उनकी सैलरी पचानवे हज़ार छः सौ अस्सी रुपये हो जाएगी। दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल में जून 2017 में चौंतीस संशोधनों के साथ सातवें वेतन आयोग की सिफारिश को मंजूरी दी थी। एंट्री लेवल बेसिक पे सात हज़ार रुपये प्रति माह से बढ़ाकर अठारह हज़ार रुपये कर दिया गया था, जबकि उच्चतम स्तर यानी सचिव को नब्बे हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो लाख पचास हज़ार रुपये कर दिया गया था। क्लास वन के अधिकारियों के लिए शुरुआती वेतन छप्पन हज़ार सौ रुपये था। तो दोस्तों, आज के लिए इतना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।